Hello students, my name is Geetanjali Andheriya, welcome to Step Up Academy. एक बात आप मुझे बताइए, आपने बहुत सारी कहानियां पढ़ी हुई हैं और उन कहानियों में आपने देखा है कि आपका कौवा भी बोलता है, तोता भी बोलता है, कहीं कुछ भी बोलने लगता है। ऐसी एक कहानी यहाँ पर आप पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, कक्षा नौवीं और द्वितीय पाठा है स्वर्णकाकः। स्वर्णकाकः में सोने का कौवा बोलता है। आप विश्वास करेंगे सोने का कौवा बोलता है? और यहाँ पर यह बताया गया है कि लोभी व्यक्ति का क्या परिणाम होता है और जो ईमानदार होता है उसका क्या परिणाम होता है। जी हाँ, स्वर्णकाकः में आप ऐसा ही कुछ देखने वाले हैं। आपको याद होगी एक कहानी आपने पढ़ी ऐसी सुनी है, लकड़हारा जिसकी लोहे की कुल्हाड़ी तालाब में लकड़ी काटते समय गिर जाती है। फिर वो बड़ा उदास वहाँ बैठ जाता है कि कैसे मैं काम चलाऊंगा, ये इससे तो मैं लकड़ी बेचता, फिर मेरे घर में पैसे आते, फिर शाम का चूल्हा जलता, ये सारी बातें। अब वो बड़ा दुखी है, बैठा है। तभी उस तालाब से इंद्रदेव प्रकट होते हैं और वो कहते हैं क्या हुआ? तो वो कहता है मेरी कुल्हाड़ी गिर गई है, मैं कैसे अपने घर जाऊं, मैं कैसे बिना पैसे के पहुंचूं, मेरे बच्चे भूखे बैठे होंगे। तो वो कहता है ठीक है, मैं ढूंढ के लाता हूँ। इंद्रदेव जी नीचे जाते हैं, नीचे जाके वो लाके सोने की कुल्हाड़ी लाते हैं। बोले ये तुम्हारी कुल्हाड़ी है? वो कहता है नहीं नहीं नहीं, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। फिर जाते हैं अंदर, चांदी की कुल्हाड़ी लेकर आते हैं। फिर वो कहता है लकड़हारा ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। और फिर जाके लोहे की कुल्हाड़ी लेकर आते हो, वो तुरंत पहचान जाता है अरे यही तो मेरी कुल्हाड़ी है, दे दीजिए आप मुझे, धन्यवाद आपका। वो एक नहीं बल्कि सोने चांदी लोहे तीनों की कुल्हाड़ी उसे दे देते हैं। ये बात गांव में पता चलती है। एक लोभी व्यक्ति ऐसे ही पूरा वाक्य दोहराता है, जाता है, फिर कुल्हाड़ी को जानबूझ के गिरा देता है, रोने के लिए बैठ जाता है। वापस इंद्रदेव प्रकट होते हैं और कहते हैं कि कौन सी कुल्हाड़ी तुम्हारी है? तो वो कहते मैं लेकर आता हूँ। वो सबसे पहले लोहे की लाते, वो मना कर देता है, चांदी की मना कर, फिर वो सोने की लेकर आते हैं। तो वो कह देता है कि यही मेरी कुल्हाड़ी है। तो यहाँ उसको कुछ भी नहीं मिलता है। तो यही है कि यदि आप ईमानदार हैं तो आपको ईमानदारी के साथ साथ बहुत कुछ बिन मांगे ही मिल जाएगा, और लेकिन आप लोभी हैं तो आपका सब कुछ जा भी सकता है। तो ये होते हैं सुखद और दुखद परिणाम। ऐसे ही आप सोने के कौवे के इस पाठ में देखेंगे सुखद और दुखद परिणाम, कि लोभी का क्या परिणाम होता है और जो ईमानदार व्यक्ति है उसका क्या परिणाम होता है। तो पाठ के माध्यम से आप पढ़ेंगे स्वर्णकाकः द्वितीय पाठ, और ये पार्ट वन है क्योंकि बहुत लंबा पाठ है तो हम कुछ पार्ट कुछ ही देर में पढ़ेंगे और फिर अगला पार्ट हम अगले वीडियो में पार्ट टू में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि एक साथ पूरा पार्ट पढ़ना तो आपका समय बहुत ज़्यादा जाएगा। आपके दोनों वीडियो बिल्कुल आसपास ही रहेंगे तो आपको साथ साथ वो चलेंगे। तुरंत आपने पार्ट वन खत्म किया और तुरंत पार्ट आप पार्ट टू पर पहुंच गए, ज़्यादा देर या फिर आपको इंतजार इतना लंबा नहीं करना पड़ेगा। तो पार्ट वन में हम पढ़ेंगे उतना ही भाग जितना आपके लिए उचित है और आपके लिए समय एक निश्चित समय के अंदर जो समाप्त कर दिया जाएगा, जिससे आपको बहुत अधिक समय ना इसमें देना पड़े। और दूसरा पार्ट जब आएगा तो उसमें आप आगे का पार्ट पढ़ लेंगे। तो कम पार्ट को आप आधे आधे पार्ट को पढ़ेंगे, कहानी आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे, ये मैं आपको गारंटी देती हूँ। लेकिन आप शब्दों के अर्थ जरूर आसानी से यहाँ पर क्या कर पाएंगे, आप समझ पाएंगे।
ये देखना है सबसे पहले पाठ का परिचय कि प्रस्तुत पाठ, प्रस्तुतः पाठः श्री पद्म शास्त्रिणा विरचितात् विश्व कथा शतकम इति कथा संग्रहात् गृहीतो अस्ति। प्रस्तुता पाठ मतलब प्रस्तुत पाठ श्री पद्म शास्त्रीणा, श्री पद्म शास्त्री के द्वारा विरचितात रचित विश्व कथा शतकम मतलब विश्व कथा शतकम नाम का एक कथा संग्रह है, उस कथा संग्रह से गृहीतो अस्ति अर्थात लिया गया है। अत्र विविध राष्ट्रेषु, अत्र मतलब यहाँ, विविध मतलब विभिन्न, राष्ट्रेषु मतलब राष्ट्रों में, विभिन्न राष्ट्रों में व्याप्ता नाम व्याप्त शत लोक कथा नाम। लोक कथा क्या होती हैं? जो किसी स्थान पर बहुत अधिक प्रसिद्ध होती हैं, प्रचलित होती हैं, सुनाई जाती हैं, उनको लोक कथाएं कहते हैं। शत मतलब सौ, सौ लोक कथाएं हैं इस कथा संग्रह में, विश्व कथा शतकम में सौ लोक कथाएं हैं जो विभिन्न राष्ट्रों में व्याप्त हैं, कई राष्ट्रों में, कई राज्यों में, कई देशों में जो सुनाई जाती हैं मुख्य तौर पर। ऐसी लोक कथाओं का वर्णनम विद्यते, वर्णन विद्वान है। ऐसा कथा वर्म म्यांमार देशस्य श्रेष्ठा लोक कथा अस्ति। एतस, ऐसा कथा जिस कथा के बारे में आप अभी सुनेंगे, तो यह कथा बर्मा म्यांमार की क्या है, देश की, उस देश की ये प्र-, श्रेष्ठ लोक कथा है, प्रसिद्ध लोक कथा है। अस्याम कथायाम, अस्याम मतलब इस, कथायाम मतलब कथा में, इस कहानी में लोभस्य दुष्परिणामः तथा च त्यागस्य सुपरिणामः। यहाँ, अ, लोभ के दुष्परिणाम और त्याग के सुपरिणाम के बारे में स्वपर्ण, स्वर्ण पक्ष, पक्ष मतलब पंख, पर पंख, सोने के पंखों के वाले कौए के माध्यम, माध्यम से वर्णितो अस्ति, वर्णित है। मतलब लोभ का क्या परिणाम होता है और जो लोभ ईमानदारी का क्या परिणाम होता है, ये सोने के पंख वाले कौए के माध्यम से कहानी में वर्णित है। और यह कहानी विश्व कथा शतकम से ली गई, जिसमें सौ कहानियां व्याप्त हैं जो विभिन्न प्रकार के राष्ट्रों की है, और इसमें से ये म्यांमार देश की जो एक कहानी है स्वर्णकाकः है, ये यहाँ पर प्र-, जो दी गई है वहाँ पर ये प्रचलित है। अब इसका हिंदी अर्थ यहीं पर देख लेते हैं। प्रस्तुत पाठ श्री पद्म शास्त्री द्वारा रचित विश्व कथा शतकम नामक कथा संग्रह से लिया गया। यहाँ विभिन्न राष्ट्रों में व्याप्त सौ लोक कथाओं का वर्णन है। यह कथा बर्मा देश की प्रसिद्ध लोक कथा है। इस कथा में लोभ के दुष्परिणाम तथा त्याग का सुपरिणाम सोने के पंखों वाले कौए के माध्यम से वर्णित है। अब देखते हैं कि कहानी शुरू कहाँ से होती है। तो कहानी का शुरुआत देखते हैं, शुरू प्रारंभ देखते हैं। पुरा कस्मिंचित, कस्मिंचित मतलब होता है किसी, कस्मिंचित का अर्थ होता है किसी, पुरा मतलब प्राचीन या पहले, पहले किसी ग्रामे गांव में एका निर्धना, एक निर्धन वृद्धा स्त्री न्यावसत, एक निर्धन वृद्धा स्त्री रहती थी, न्यावसत मतलब रहती थी। तस्या चा एका दुहिता विनम्रा मनोहरा चा आसीत्।
तस्याह और चा और, तस्याह मतलब उसका, उसकी या उसके, और उसकी एका दुहिता, एक दुहिता अर्थात पुत्री, एक पुत्री वो कैसी? विनम्रा मनोहरा चा आसीत। कैसी थी पुत्री? विनम्र और मनोहर, बड़ी सुंदर थी। एकदा माता, एकदा मतलब एक बार, माता स्थाल्याम, एक बार माता ने स्थाल्याम थाली में तंडुला निक्षिप्य, चावलों को निक्षिप्त मतलब फैलाकर, पुत्रीम आदिशत, पुत्री को आदेश दिया। सूर्य तपे तंडुलान खगेभ्यो रक्ष, सूर्य के तप में, सूर्य की गर्मी में, तंडुलान चावलों की, खगेभ्यो पक्षियों से, रक्ष मतलब रक्षा करो, ये लोट लकार का प्रयोग है यहाँ पर। किंचित कालात अनंतरम, किंचित थोड़े समय के, अनंतरम मतलब बाद में, थोड़े समय के बाद में, एको विचित्रः, एक विचित्र, काकः सम उड्डिये, एक विचित्र कौआ, सम उड्डिये मतलब उड़कर, तस्याह समीपम अगच्छत, उसके पास में आया। एक कौआ उड़कर, एक विचित्र प्रकार का कौआ उड़कर उसके पास में आया। यहाँ देखिए, इतने का अर्थ समझिए। पहले किसी गांव में एक निर्धन वृद्ध स्त्री रहती थी। उसकी एक पुत्री विनम्रा और वह सुंदर थी। एक बार माता ने थाली में चावलों को फैलाकर पुत्री को आदेश दिया कि सूर्य की गर्मी में चावलों की पक्षियों से रक्षा करो। और थोड़े समय के बाद एक विचित्र कौआ उड़कर उसके पास आया। अगला पैरा, अच्छा, इसके शब्दों के अर्थ देखते हैं। पहले इसमें क्या अर्थ है? पुरा अर्थात पहले अर्थात प्राचीन, न्यवसत मतलब रहती थी, एकदा मतलब एक बार, स्थाल्याम मतलब थाली में, निक्षिप मतलब फैलाकर, रक्ष मतलब रक्षा करो। आगे देखते हैं। किंचित मतलब थोड़ा या कुछ, कालात अनंतरम, कालात मतलब समय के या समय से, अनंतरम मतलब बाद में, कुछ समय के बाद में, काका कौआ, सम उड्डिये मतलब उड़कर। अगला पैरा है नई तादृशः, जहां पर हम ये मात्रा दिख रही है वहां से हम तोड़ देंगे तो बन जाएगा ना प्लस एतादृशा। एतादृशा मतलब इस प्रकार का, ना मतलब नहीं, तो इस प्रकार का स्वर्ण पक्षो सोने के पंख वाला, रजत चंचु, चंचु मतलब होता है चोच, चांदी की चोच वाला, स्वर्ण काक सोने का कौआ उसके द्वारा पहले नहीं देखा गया। पूर्वम मतलब पहले, दृष्टा मतलब देखा, ना आगे लगा हुआ है, तो उसके द्वारा सोने के पंखों वाला, चांदी की चोच वाला सोने का कौआ पहले कभी नहीं देखा गया।
तम उसको, तंडुलान खादंतम चावलों को खाता हुआ, हसंतम च और हंसता हुआ, विलोक्य देखकर, बालिका रोदितुम आरब्धा, बालिका ने रोना प्रारंभ कर दिया कि अरे ये तो चावल खाए जा रहा और हंस भी रहा है। तो बालिका ने रोदितुम, रोदितुम आरब्धा, रोना प्रारंभ किया। तम निवारयंती, उसका, उसको मतलब निवारयंती मतलब हटाते हुए, उसको हटाते हुए सा प्रार्थयत, वह प्रार्थना करती है। तंडुलान माँ भक्षय, तंडुलान मत खाओ मतलब चावलों को मत खाओ। माँ मतलब मत, यहाँ माँ मतलब माँ नहीं, मम्मी वाला माँ नहीं है, माँ मतलब नहीं, मत, ये एक अव्यय शब्द है। तो तंडुलान माँ भक्षय, चावलों को मत खाओ। मदिया मतलब मेरी माता अतीव निर्धना वर्तते, मेरी माता बहुत गरीब है। स्वर्ण पक्षा काका प्रोवाच, सोने का कौवा बोला, माँ सुचाह चिंता, सुचाह मतलब यहाँ पर चिंता, चिंता मत करो, घबराओ मत। सूर्योदयात प्राग, सूर्योदय से प्राग मतलब पहले, ग्रामात वही गांव से बाहर, पिप्पल वृक्षम नु, पीपल के वृक्ष के नीचे, या अनु मतलब या पास में, पीपल के वृक्ष के पास, तो या आगंतव्यम तुम आना, फिर सुबह सूर्योदय से पहले तुम पीपल के वृक्ष के पास आना। अहम तुभ्यम मैं तुम्हारे लिए, तंडुल मूल्यम चावल का मूल्य, दास्यामि दूंगा, दास्यामि लृट लकार है तो मैं तुम्हें चावल का मूल्य दूंगा। प्राहर्षिता बालिका निद्रामपि न लेभे, प्राहर्षिता मतलब प्रसन्न चित्त बालिका को, निद्रामपि नींद भी ना लेभे, ये लभ धातु से है प्राप्त होना, तो नींद भी प्राप्त नहीं हुई, अर्थात नींद भी नहीं आई क्योंकि सुबह सुबह उसको जाना था और प्रसन्न, बड़ी ही प्रसन्न चित्त थी कि हम जाएंगे और हमें वो मिलेगा, चावल का मूल्य मिलेगा, तो बड़ी खुश थी और इस कारण उसे नींद भी नहीं आई। तो यहाँ आपने एक एक शब्द का अर्थ देखा, अब आप कंप्लीट यहाँ पर अर्थ देखिए। इस प्रकार सोने के पंखों, चांदी की चोंच और सोने का कौवा उसके द्वारा पहले नहीं देखा गया। उसका चावल खाते और हंसते देखकर बालिका रोना प्रारंभ कर देती है। उसको हटाने के लिए प्रार्थना करती है कि चावलों को मत खाओ, मेरी माता अधिक गरीब है। सोने के पंखों वाला कौवा बोला, शोक मत करो, सूर्योदय से पूर्व गांव से बाहर पीपल के वृक्ष के नीचे तुम आ जाओ, आओ, मैं तुम्हारे लिए चावल का मूल्य दूंगा। प्रसन्न बालिका को नींद भी नहीं आई, रात भर वो सो ही नहीं पाई, इतनी वो ज्यादा प्रसन्न थी। शब्दों के अर्थ हैं ना धन एतादृशा मतलब नहीं इस प्रकार, ठीक है, शब्द का अर्थ इसलिए ऐसे ही जाएगा, ना मतलब नहीं, एतादृशा मतलब इस प्रकार। रजत चंचू चांदी की चोच, पूर्वम पहले, विलोक्य देखकर, संजाता हुई या हुआ, तो विलोक संजाता हुई या हुआ। आगे बढ़ते हैं।
प्रासाद मतलब होता है यहाँ पर महल, आगे आएगा अभी। भक्षय मतलब खाओ, मदिया मतलब मेरी, तुभ्यम मतलब तुम्हारे लिए। बोला गया ना तुभ्यम तांडुल तंडुल मूल्यम दास्यामि, तो तुम्हारे लिए, मदिया मतलब मेरी, भक्षय मतलब खाओ। अब देखिए आगे, आपको सीढ़ी दिख रही है, लड़की दिख रही है, कौआ दिख रहा है, क्यों ये सीढ़ी लगाई गई है, तो यहाँ पर हम देखेंगे। सूर्योदयात पूर्वमेव, सूर्योदय से पहले ही, पूर्वम मतलब पहले, सूर्योदय से पहले ही सा तत्र उपस्थिता। यहाँ पर हम शब्द को तोड़ देंगे क्योंकि आपको ये संधि आएगी अभी आगे। तत्र में जहां ओ की मात्रा लगी वहां से तोड़ेंगे तो तत्र हो जाएगा, और फिर लगा देंगे हम उपस्थिता, क्योंकि ऊ जहां होता है वहां ओ की मात्रा बनती है। तत्र मतलब वहां, उपस्थिता मतलब उपस्थित हुई। सूर्योदय से पहले वह वहां उपस्थित हुई। वृक्षस्योपरि, फिर से यहाँ पर ओ लगा हुआ है, मतलब क्या आ जाएगा ऊ, तो क्या बन जाएगा वृक्षस्य धन उपरि, वृक्ष के ऊपर विलोक्य देखकर, प्रत्यय है यहाँ पर ल्यप। सच्चा, और वह आश्चर्यचकिता संजाता, आश्चर्यचकित हुई। यत की, तत्र वहां, स्वर्णमय सोने का, प्रासाद मतलब महल, वर्तते मतलब है। क्या देखकर आश्चर्यचकित हुई कि वहां सोने का महल है। यदा काका, यदा मतलब जब, काका मतलब कौआ, शयत्वा मतलब सोकर, प्रबुद्धा तैयार हुआ, सोकर प्रबुद्ध मतलब एकदम तैयार हो गया, उससे निवृत्त हो गया सोकर। तदा तब, तेन उसके द्वारा, स्वर्ण गवाक्ष, गवाक्ष मतलब होता है खिड़की, सोने की खिड़की से तत्कथितम उसने कहा, हो बाले, अरे बालिका, त्वम आगता, तुम आ गई, तिष्ठ रुको, अहम त्वत् कृते मैं तुम्हारे लिए सोपानम सीढ़ी अवतारयामि उतारता हूँ। तत्कथय तब कहो, स्वर्णमयम रजतमयम ताम्रमयम वा, सोने की, चांदी की अथवा तांबे की, कौन सी सीढ़ी चाहिए? कन्या अवदत, कन्या बोली, अहम निर्धन मातु दुहिता, मैं गरीब माता की पुत्री अस्मि हूँ। ताम्र सोपानम सही, ताम्र सोपानेन एव, तांबे की सीढ़ी के द्वारा ही आगमिष्यामि आ जाऊंगी, तांबे की सीढ़ी के द्वारा ही आ जाऊंगी। परम स्वर्ण सोपानेन, परंतु सोने की सीढ़ी के द्वारा सा स्वर्ण भवनम आरोहत, किंतु उसने तो तांबे की सीढ़ी मांगी, किंतु सोने की सीढ़ी के द्वारा ही वह क्या हुई, आरोहत, भवनम आरोहत, भवन पर चढ़ी।
अब यहाँ पर आपने एक एक शब्द का अर्थ जाना, अब यहाँ पर आप कंप्लीट अर्थ देख लीजिए। सूर्योदय से पहले ही वह वहाँ उपस्थित हो गई और वृक्ष के ऊपर देखकर आश्चर्यचकित हुई कि वह सोने का महल है। जब कौआ सोकर आया तब उसने सोने की खिड़की से बोला, अरे लड़की तुम आ गई, रुको मैं तुम्हारे लिए सीढ़ी उतारता हूँ, तुम कहो सोने की, चांदी की या तांबे की? कन्या कहती है, मैं गरीब माता की पुत्री हूँ, तांबे की सीढ़ी से ही आ जाऊंगी, परंतु सोने की सीढ़ी द्वारा वह भवन को चढ़ी। उसने किसने उसने तांबे की मांगी, लेकिन उसने किसकी सीढ़ी दी उसको? उसको उसने चा ये आपकी सोने की सीढ़ियां लगाई, उसने तांबे की सीढ़ियां नहीं लगाई। और यहाँ पर इसके शब्दार्थ, तत्र धन उपस्थिता, जैसा कि मैंने पाठ को पढ़ाते समय बता दिया था, तत्र मतलब वहां और उपस्थिता मतलब उपस्थित। वृक्षस ऊपरी, यहाँ भी शब्द टूटा हुआ है, संधि विच्छेद हुई है। वृक्षस मतलब वृक्ष के ऊपर ही मतलब ऊपर, विलोक अर्थात देखकर, गवाक्ष मतलब होता है खिड़की। तो यहाँ पर आपने पाठ को पढ़ा अभी एक पार्ट में, पाठ चूंकि बड़ा है, हमने अभी इतना ही आपको पढ़ाया है जिससे आप इसे बहुत अच्छे से समझ पाएं, एक एक शब्द को समझ पाएं और इनके दिए हुए शब्दार्थों को भी आप याद कर पाएं। शब्दार्थ पेपर में नहीं आते, ये बिल्कुल फैक्ट नहीं आते हैं, लेकिन शब्दों के अर्थ के माध्यम से पाठ को समझ पाते हैं, अभ्यासों को हम कर पाते हैं। तो पार्ट टू जल्दी ही आपके सामने आएगा, क्योंकि हम बिल्कुल अंतराल नहीं देंगे कि आपको पाठ आप भूल जाएं, बिल्कुल नहीं भूल पाएंगे। पार्ट टू में हम इसके आगे का पार्ट कंप्लीट करेंगे, तो आप बने रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि बहुत जल्दी आने वाला है इसका part two. Thank you so much.